चलिए जानते हैं आज शाम की हिमाचल प्रदेश के सभी जिलों की सिलेक्टेड काम की बड़ी खबरों को। पर अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दीजिए। सीएम जयराम बोले, पुरानी पेंशन स्कीम को लेकर कुछ समाधान निकाला जाएगा। जब मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर ने कुल्लू में कहा कि पुरानी पेंशन स्कीम की समस्या पूरे देश में है, लेकिन सभी को अपनी बात कहने का हक है। बावजूद इस बात को जबरदस्ती थोपा जा रहा है। इतने वर्षों तक किसी ने कुछ नहीं कहा, लेकिन अब इस विषय को उनके सामने उठाया जा रहा है। कई राज्यों ने कहा कि पुरानी पेंशन स्कीम को लागू करना आसान नहीं है। हिमाचल पुलिस पेपर लीक कांड में ऊना पुलिस के पास एक आरोपी ने किया सरेंडर। जी हिमाचल प्रदेश के बहुचर्चित पुलिस भर्ती पेपर लीक मामले में पुलिस के हाथ एक और सफलता लगी है। मामले में ऊना पुलिस ने तीसरी गिरफ्तारी की है। गुरुवार को पेपर लीक मामले में बिहार मूल के चौवालीस वर्षीय आरोपी अनिल भास्कर ने पुलिस के पास सरेंडर किया है। गाड़सा घाटी के अंबरू नाला में दरकी पहाड़ी, ग्यारह पंचायतों का संपर्क काटा। जय जिला कुल्लू की गाड़सा घाटी में बजोरा गाड़सा मार्ग में अंबरू नाला के पास पहाड़ी दरक गई है, जिस कारण मार्ग यातायात के लिए बंद पड़ गया है। जानकारी के अनुसार यह भूस्खलन देर रात ग्यारह बजे हुआ है और उसके बाद यह मार्ग यातायात के लिए पूरी तरह से बंद पड़ गया है। आपको बता दें कि सुबह होने पर हालांकि मौके पर जेसीबी और डंपर मार्ग बहाली के लिए पहुंच गए हैं, लेकिन पहाड़ी से लगातार गिर रहे मलबे और पत्थर के कारण मार्ग को बहाल करना चुनौती बना हुआ है। सामान लाने गई थी नाबालिग, दुकानदार ने कर दी ऐसी हरकत कि पॉक्सो एक्ट के तहत केस दर्ज। जय पुलिस थाना जवाली में 16 वर्षीय नाबालिग से छेड़छाड़ करने का मामला उजागर हुआ है। प्राप्त जानकारी के अनुसार नाबालिग के माता पिता ने पुलिस थाना जवाली में शिकायत दर्ज करवाई है कि करीब दो माह पहले उसकी 16 वर्षीय नाबालिग बेटी एक दुकान पर सामान खरीदने गई तो दुकानदार ने बेटी से छेड़छाड़ की, जिसके बाद से ही बेटी डरी हुई है। आपको बता दें कि नाबालिगा के पिता ने कहा है कि मैं बाहर दुकान करता हूं तथा गुरुवार को घर आकर आरोपी दुकानदार को इस बाबत पूछने गया तो उसने लड़ना शुरू कर दिया। यह भी कहा है कि आपको जो करना है आप कर लें, मुझे किसी का डर नहीं है। एएसपी नूरपुर सुरिंदर शर्मा ने पुष्टि करते हुए बताया कि पुलिस थाना जवाली में दुकानदार के खिलाफ पॉक्सो एक्ट के तहत मामला दर्ज हुआ है। हिमाचल से पंजाब को जोड़ने वाले चक्की पुल पर यातायात फिर बंद, यह है वैकल्पिक मार्ग। जब भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण के आग्रह पर प्रशासन ने बुधवार रात को साढ़े नौ बजे के करीब चक्की पुल पर दोबारा यातायात बंद कर दिया है। एएसपी सुरेंद्र शर्मा ने चक्की पुल पर तत्काल प्रभाव से यातायात बंद करने की पुष्टि की है। आपको बता दें कि एनएचएआई के पालमपुर स्थित महाप्रबंधक एवं परियोजना निदेशक कर्नल अनिल सेन ने बारिश से पुल की सुरक्षा व पानी के बहाव को सुचारू रूप से करने के कार्य को लेकर कांगड़ा व पठानकोट के उपायुक्तों को मेल करके तुरंत प्रभाव से चक्की पुल पर यातायात बंद करने का आग्रह किया है। अब हिमाचल में तीन साइबर थाने में दर्ज हो सकेंगे मामले, मंडी, धर्मशाला व शिमला के तहत होंगे ये जिले। जय हिमाचल में अब साइबर क्राइम के मामलों को और अधिक प्रभावी तरीके से जांचा जा सकेगा। प्रदेश सरकार के गृह विभाग ने पुलिस रेंज स्तर के दो और थाने खोलने की अधिसूचना जारी की है। अब कुल तीन थाने होंगे, तीनों को जिलों का आवंटन कर दिया है। पहले से मौजूद राज्य स्तरीय साइबर थाना अब रेंज स्तर में तब्दील हो गया है। इसे राज्य पुलिस मुख्यालय से कुसुमपट्टी में सीआईडी के राज्य मुख्यालय के पास शिफ्ट किया गया है। अब यह वहीं संचालित होगा। अभी इसे बीएसएनएल के किराए के भवन में स्थान दिया है। अभी सरकार को कार्यालय का किराया नहीं देना होता था। तीनों थाने एएसपी साइबर क्राइम के अधीन कार्य करेंगे।
आनंद शर्मा की प्रतिभा सिंह और विक्रमादित्य के साथ राजीव भवन में शिमला में दो घंटे तक चली बैठक। जय पूर्व केंद्रीय मंत्री आनंद शर्मा ने बुधवार को प्रदेश कांग्रेस मुख्यालय राजीव भवन में प्रदेश अध्यक्ष प्रतिभा सिंह से शिष्टाचार भेंट की। इस दौरान प्रदेश मामले के सह प्रभारी जतिंद्र पाल सिंह बिट्टू भी मौजूद थे। दो घंटे तक चली बैठक में विधानसभा चुनाव की तैयारियों और रणनीति पर रणनीति पर विचार विमर्श किया गया। प्रतिभा सिंह ने कहा कि प्रदेश में कांग्रेस एकजुट होने के साथ चुनाव के लिए पूरी तरह तैयार है। उन्होंने आनंद शर्मा से आग्रह किया है कि वे प्रदेश में जनसभाओं के लिए कुछ समय निकालें, इससे कांग्रेस को लाभ मिलेगा। भाजपा कोर कमेटी तैयार करेगी चुनावी कार्यक्रमों का प्रारूप, बैठक में सौदान सिंह सहित ये नेता पहुंचे। जय भाजपा कोर कमेटी की बैठक आज वीरवार को शिमला के पीटर हॉफ होटल में शुरू हुई। इसकी अध्यक्षता प्रदेश भाजपा अध्यक्ष सुरेश कश्यप ने की। बैठक में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के प्रदेश में आगामी कार्यक्रमों पर चर्चा होने की उम्मीद है। साथ ही आगामी दिनों में भाजपा में बागियों व अन्य नेताओं को शामिल करने का रोड मैप भी बन सकता है। भाजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष जगत प्रकाश नड्डा की ओर से दिए गए निर्देशों पर अमल करने पर रणनीति बनेगी। मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर इसका ब्यौरा रखेंगे। पार्टी की रैलियों में प्रधानमंत्री व गृह मंत्री अमित शाह को बुलाने पर भी फैसला हो सकता है। बीटेक की पाँच सौ चौरानवे सीटों के लिए काउंसलिंग कल। जय हिमाचल के हमीरपुर स्थित हिमाचल प्रदेश टेक्निकल यूनिवर्सिटी सामान्य प्रवेश परीक्षा के आधार पर सरकारी व गैर सरकारी शिक्षण संस्थानों की बीटेक की पाँच सौ चौरानवे सीटों को भरने के लिए 25 अगस्त को काउंसलिंग प्रक्रिया आयोजित होगी। दूसरे चरण में आरक्षित श्रेणी के सभी खाली सीटों को भी काउंसलिंग के माध्यम से भरा जाएगा। सामान्य प्रवेश परीक्षा देने वाले पात्र अभ्यर्थी इस काउंसलिंग प्रक्रिया में भाग ले सकते हैं। चुनावों से पहले हिमाचल कांग्रेस की बड़ी कार्रवाई, प्रदेश की सात ब्लॉक कांग्रेस समितियाँ भंग। जय हिमाचल प्रदेश में आगामी विधानसभा चुनावों के मद्देनजर प्रदेश कांग्रेस ने बड़ा कदम उठाया है। पार्टी मामले के प्रभारी राजीव शुक्ला के निर्देशानुसार हिमाचल प्रदेश कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष प्रतिभा सिंह ने सात ब्लॉक कांग्रेस कमेटी को भंग कर दिया है। यह फैसला अब तत्काल प्रभाव से लागू होगा। जिन ब्लॉक कांग्रेस कमेटियों को भंग किया है उनमें block Congress Kasauli, block Congress Hamirpur, block Congress Kangra, block Congress Sulah, block Congress Pachhad, block Congress Jogindernagar और ब्लॉक कांग्रेस सरकाघाट शामिल है। यह फैसला तत्काल प्रभाव से लागू होगा। हिमाचल में भारी बारिश का येलो अलर्ट, एसडीएम की रिपोर्ट पर उठ रहे सवाल, बंद सड़कों को दिखाया जा रहा है खुला। जय हिमाचल को भारी बारिश से अभी राहत मिलने का आसार नजर नहीं आ रहे हैं। मौसम विज्ञान केंद्र शिमला ने आज भारी बारिश का येलो अलर्ट जारी किया है। आपको बता दें कि प्रदेशवासियों को एहतियात बरतने की एडवाइजरी दी गई है। कल और परसों बारिश से कुछ राहत मिल सकती है, लेकिन 28 अगस्त को फिर से येलो अलर्ट जारी किया गया है। बोर्डों निगमों में से विभागों से गए पेंशनरों को भी मिलेगी संशोधित पेंशन। जय हिमाचल प्रदेश में बोर्डों निगमों में से सरकारी विभागों से गए पेंशनरों को भी संशोधित पेंशन मिलेगी। इस संबंध में राज्य सरकार के वित्त विभाग ने बुधवार को कार्यालय आदेश जारी कर लिए हैं। अतिरिक्त मुख्य सचिव वित्त प्रबोध सक्सेना की ओर से जारी किए गए आदेशों के अनुसार चाहे कर्मचारियों को नई पेंशन देने का मसला हो या पारिवारिक पेंशन का ही मसला हो, इस बारे में इन्हें वही लाभ मिलेंगे जो सरकारी कर्मचारियों को मिलेंगी। हालाँकि इस तरह के कर्मचारियों की संख्या सैकड़ों में ही है।
सीएम जयराम ने कर्मचारी हाउसिंग कॉलोनी के लिए दिए डेढ़ करोड़ रुपये। जी हमें कर्मचारियों के साथ मिलजुल कर काम करना चाहिए। कर्मचारियों को डराना धमकाना हमारा स्वभाव नहीं है। यह बात मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर ने कुल्लू के माहौल में अराजपत्रित कर्मचारी महासंघ के कार्यक्रम मुख्यमंत्री की एक शाम कुल्लू के कर्मचारियों के नाम कार्यक्रम में कही। उन्होंने कुल्लू में कर्मचारियों के लिए हाउसिंग कॉलोनी के निर्माण के लिए डेढ़ करोड़ रुपये देने की घोषणा की है। वहीं सरवरी में एनजीओ भवन की दूसरी मंजिल में रेस्ट हाउस बनेगा, इसके लिए 25 लाख की घोषणा की है। मुख्यमंत्री ने कहा कि कोविड काल में उनकी सरकार ने किसी भी कर्मचारी की तनख्वाह और पेंशन को नहीं रोका है। जितना हम कर सकते हैं उतना और नहीं कर सकता है। हिमाचल में एक नए कोरोना पॉजिटिव मरीज, एक संक्रमित की मौत। जी हिमाचल प्रदेश में कोरोना के एक नए मामले आए हैं। वहीं कांगड़ा में छप्पन साल के संक्रमित व्यक्ति की मौत हुई है। प्रदेश में बुधवार को छियालीस सौ छह नमूने की जांच की गई। अब राज्य में कुल पंद्रह सौ इक्यासी कोरोना सक्रिय मामले हैं। राज्य के स्वास्थ्य विभाग के आंकड़ों के अनुसार बुधवार को तीन सौ नवासी मरीजों ने कोरोना को मात दी है। प्रदेश के अस्पतालों में कुल नौ मरीजों की दाखिल किया गया है, जबकि कोरोना को मात दे चुके बारह मरीजों को अस्पताल से छुट्टी दे दी गई है। आपको बता दें कि अब प्रदेश के अस्पतालों में कुल उनचास मरीज दाखिल हैं। कांगड़ा में लंपी रोग से संक्रमित चौवालीस पशुओं की मौत। जो लंपी स्किन रोग लगातार बढ़ रहा है। रोजाना बड़ी संख्या में पशु इस रोग की चपेट में आ रहे हैं। इस रोग के कारण पशुओं के मरने का आंकड़ा भी बढ़ता जा रहा है। बुधवार को जिला में लंपी रोग से संक्रमित चौवालीस पशुओं की मौत हुई है। आपको बता दें कि चौवालीस पशुओं की मौत के साथ जिला में अब तक करीब बहत्तर पशु मर चुके हैं। वहीं बुधवार को एक हज़ार इकहत्तर पशु इस रोग की चपेट में आए हैं। इसके साथ ही अब तक कांगड़ा में चौंसठ सौ नौ पशु संक्रमित हो चुके हैं। पशुपालन विभाग के उप निदेशक डॉक्टर संजीव धीमान ने कहा कि प्रभावित क्षेत्र में टीकाकरण शुरू कर दिया है। दोस्तों, आज शाम की खबरों का सिलसिला यहीं खत्म हुआ। अगर आपको वीडियो थोड़ा भी पसंद हुआ तो वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।